हेलो फ्रेंड्स, आज का अपना टॉपिक है torsion, ऐंठन। हमें पता है कि मोलस्का में जो gastropodas के सदस्य होते हैं उनके अंदर torsion पाया जाता है। उनका जो विजरल मास है वो विजरल मास में ट्विस्टिंग होती है, उस प्रोसेस को कहते हैं torsion. ठीक है, अब आप जैसे यहाँ एक डायग्राम देख रहे हो, ये एक काल्पनिक जो है डायग्राम बनाया है लार्वल स्टेज का डेवलपमेंट का, गैस्ट्रोपोडा के लार्वल स्टेज के डेवलपमेंट का। इसमें आप ए पार्ट क्या है, effect of torsion upon position of gill, digestive system and nervous system, gill, digestive system and nervous system. तो यहाँ पर आप पहला जो डायग्राम देख रहे हो, इसमें आप देख रहे हो कि इसकी जो एलिमेंट्री कैनाल है वो बिल्कुल स्ट्रेट है, माउथ से शुरू होकर के एनस पे, ठीक है, एंड होती है और बायलेटरल सिमेट्री यानी बिल्कुल बीच में है। ठीक है, ये हो गया डाइजेस्टिव ट्रैक। अब हम लेते हैं इसका नर्वस सिस्टम। नर्वस सिस्टम आप यहाँ पर देख रहे हो कि जो नर्वस सिस्टम है उसमें ये सेरिब्रल गैंग्लिया दोनों साइड में, हेड वाले पार्ट में, प्लूरल गैंग्लिया, पीडल गैंग्लिया और ये, अ, जो है, अ, विजरल गैंग्लिया और ये इंटेस्टाइनल गैंग्लिया। ठीक है, तो ये भी सिमेट्री में उपस्थित हैं। A pair of visceral ganglia, pleural ganglia, pedal ganglia, uh, intestinal ganglia और विजरल गैंग्लिया, ये भी एक पेयर में उपस्थित हैं। इसी तरह से आप यहाँ पर देखो गिल्स, गिल्स जो हैं ये एक जोड़ी गिल्स जो दोनों साइड में उपस्थित हैं, ventral side, posterior ventral side में उपस्थित हैं। ठीक है, इसी तरह से आप यहाँ रीनल अपर्चर, रीनल अपर्चर भी दोनों तरफ है और ऑस्फ्रेडियम भी दोनों तरफ है। यानी कुल मिलाकर जो इसका फर्स्ट वाला डायग्राम है, इस फर्स्ट वाले डायग्राम में क्या बता रखा है, hypothetical primitive stage before torsion, जिसके अंदर बिल्कुल बायलेटरल सिमेट्री यहाँ हमें दिख रही है, गिल्स में, डाइजेस्टिव ट्रैक में और नर्वस सिस्टम में भी पेयर में उपस्थित है सारी चीज़ें। ठीक है, अब हम लेते हैं इसका बी वाला डायग्राम। यहाँ बी वाले डायग्राम में आप देखो यहाँ पर torsion जो है ये, अ, स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ इंटरमीडिएट स्टेज है, intermediate stage showing 90 degree torsion, ये इस तरह से एलिमेंट्री कैनाल 90 डिग्री torsion हो गई है। इसके साथ साथ ही यहाँ जो ये मेंटल कैविटी वाला पार्ट है ये भी 90 डिग्री एंगल, ये भी 90 डिग्री एंगल पर राइट साइड में यहाँ पर इसकी पोजीशन हो गई है। इसी तरह से इसके साथ में मेंटल कैविटी में उपस्थित जो पेलियल कॉम्प्लेक्स वाले ऑर्गन्स हैं वो सब यहाँ पर 90 डिग्री एंगल पर यहाँ पर उपस्थित हो गए हैं, टर्न हो गए हैं। ठीक है, ये है बी वाला डायग्राम। अब आप यहाँ सी डायग्राम देखो, आप इसमें, इसके अंदर क्या है कि ये और 90, यहाँ 90 डिग्री तक हुआ था बी में, अब और 90 डिग्री पर टर्न होकर के और ये पूरा मेंटल कॉम्प्लेक्स जो है, ये मेंटल कैविटी और पेलियल कॉम्प्लेक्स जो है ये कहाँ पर आ गया है, यहाँ पोस्टीरियर पार्ट में था इनिशियल स्टेज में, लेकिन यहाँ पर कहाँ पर आ गया है, एंटीरियर पार्ट में आ गया है। और इसके साथ में इसके जो ऑर्गेनिजम्स हैं, यानी गिल है, ऑस्फ्रेडियम है, ठीक है, ये भी सब जो है ninety degree, one eighty degree total. अगर ये वर्टिकल पोजीशन है तो अब इस पोजीशन में ए में और सी में आप देखो यहाँ 180 डिग्री मूवमेंट हो चुका है। कितना मूवमेंट हो चुका है, 180 डिग्री। यहाँ 90 डिग्री हुआ, फिर यहाँ और 90 डिग्री हुआ, तो इस तरह से ये जो मेंटल कैविटी वाला भाग और पेलियल कॉम्प्लेक्स वाला जो भाग है ये पूरा जो है एक वर्टिकल एक्सेस पर, एक वर्टिकल एक्सेस पर ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 180 डिग्री जो है ये, अ, टर्न हो चुका है। और यहाँ चेंजेस हम क्या क्या देख रहे हैं, एनस जो है इसका ये कॉइल होकर के आगे की तरफ आ गया है, यानी माउथ और एनस दोनों जो है पास पास आ गए हैं। इसका मेंटल कैविटी वाला भाग एंटीरियर पार्ट में आ गया है, गिल वाला पार्ट एंटीरियर पार्ट में आ गया है, ऑस्फ्रेडियम एंटीरियर पार्ट में आ गए हैं। और यहाँ आप देख रहे हो जो नर्वस सिस्टम है इसका, नर्वस सिस्टम, नर्वस सिस्टम इस torsion के कारण ये बन जाता है, अपनी सिमेट्री खो देता है और ये बन जाता है एट शेप का। यहाँ पर ये बायलेटरल सिमेट्री थी नर्वस सिस्टम में, लेकिन यहाँ पर एट शेप का बन जाता है। इसमें जो सुप्रा, अ, इसमें जो इंटेस्टाइनल कनेक्टिव है, इंट-, अ, इंटेस्टाइनल कनेक्टिव, ठीक है, तो ये जो कनेक्टिव है इंटेस्टाइनल कनेक्टिव, ये आप देखो एक चला जाता है इंटेस्टाइन के नीचे की तरफ से इंफ्रा इंटेस्टाइनल गैंग्लिया, ठीक है, और एक हो जाता है इंटेस्टाइन के ऊपर की तरफ से, और ये कहलाएगा क्या, सुप्रा इंटेस्टाइनल कनेक्टिव। ये सुप्रा इंटेस्टाइनल कनेक्टिव, ये इंफ्रा इंटेस्टाइनल कनेक्टिव। ये इंफ्रा इंटेस्टाइनल गैंग्लिया क्योंकि ये नीचे की तरफ रह गया और ये ऊपर की तरफ रह गया सुप्रा इंटेस्टाइनल गैंग्लिया। तो इस तरह से जो है ये एक हाइपोथेटिकल डायग्राम है। यहाँ पर, यहाँ लार्वा की फर्स्ट स्टेज में बायलेटरल सिमेट्री, सेकेंड स्टेज में राइट साइड में 90 डिग्री एंगल पर मूवमेंट, और थर्ड स्टेज में अगेन जो है 90 डिग्री अगेन मूवमेंट, यानी टोटल वर्टिकल एक्सेस पर 180 डिग्री का मूवमेंट हो रहा है। किस चीज़ का, मेंटल कैविटी, उसके साथ उसमें उपस्थित जो पेलियल कॉम्प्लेक्स है वो, इनकी जो नर्वस सिस्टम है उसका, ठीक है। और यहाँ आप एक चीज़ और देखिए, यहाँ पर हार्ट की जो पोजीशन है यहाँ पर ऑरिकल नीचे की तरफ है, ठीक है, और वेंट्रिकल ऊपर की तरफ है, लेकिन यहाँ उल्टा हो जाता है, ऑरिकल ऊपर की तरफ आ जाते हैं और वेंट्रिकल नीचे की तरफ आ जाता है। इस तरह से एलिमेंट्री कैनाल ट्विस्ट हो गई है, नर्वस सिस्टम ट्विस्ट हो गया है और पोजीशन मेंटल कैविटी की और जो गिल की पोजीशन है वो चेंज हो गई है। पश्च पीछे की तरफ, आ, पीछे की तरफ से ये कहाँ पर आ गए हैं, आगे की तरफ, ठीक है, एंटीरियर साइड में आ गए हैं ये। तो ये डायग्राम जो है ये हमें torsion के टाइम पर ज़रूर ध्यान रखना है, बहुत सिंपल डायग्राम है। अब हम इसकी थ्योरी स्टेप बाय स्टेप लेते हैं। सबसे पहले यदि ये प्रश्न पूछा जाता है तो हमें क्या बताना है, इसकी डेफिनेशन क्या है, how will it define torsion. तो what is torsion? Torsion is twist, torsion और twisting is a process during larval development of gastropods. Gastropods के लार्वल डेवलपमेंट के टाइम पर यह ट्विस्टिंग देखी जाती है, जिसमें विजरोपेलियम जो है यानी अंतरंग जो प्रवार है वो एं-, वो 180 डिग्री पर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अपनी इस इनिशियल पोजीशन से मूव कर देती है, जिसके परिणाम स्वरूप उसकी जो मेंटल कैविटी है और जो पेलियल कॉम्प्लेक्स है वो पा-, कहाँ आ जाता है, एडल्ट में उसकी पोजीशन फ्रंट में आ जाती है। लार्वा में उसकी पोजीशन कहाँ पर होती है, बैक साइड में, पोस्टीरियर साइड में। लेकिन एडल्ट में इस torsion के कारण मेंटल कैविटी और पेलियल कॉम्प्लेक्स जो है ये किस साइड आ जाते हैं, डोर्सल साइड में आ जाते हैं, आगे की साइड में आ जाते हैं, because of anti clockwise movement, और कितना 180 डिग्री पर, ठीक है। तो हम पहले बताएँगे इसकी डेफिनेशन। सेकेंड लेते हैं हम site of torsion. Site of torsion, in larval gastropods only visceral mass undergoes rotation through 180 degree. केवल विजरल मास का रोटेशन हो रहा है 180 डिग्री पर, जबकि उसकी हेड और फुट की पोजीशन जो है वो फिक्स रहती है। यहाँ आप लोगों ने जैसा डायग्राम में देखा, केवल क्या मूव हो रहा है, विजरल मास मूव हो रहा है, हेड की पोजीशन और टेल की पोजीशन, हेड की पोजीशन और, अ, फुट की पोजीशन अपनी जगह पर है। बीच का जो पोर्शन है विजरल मास, इसमें torsion हो रहा है, पहले 90 degree, again 90 degree anti clockwise direction में, ठीक है। तो साइट क्या हो गई इसकी, साइट है इसकी कि हेड और, अ, हेड और फुट जो है इनकी पोजीशन फिक्स रहती है, केवल विजरल मास रोटेट करता है थ्रू 180 डिग्री।
Actual site of torsion is neck. तो हम कह सकते हैं एक्चुअल साइट क्या है torsion का, नेक है, behind the head foot, head और फुट के पीछे वाले भाग में, जिसमें कि oesophagus, rectum, aorta, visceral nerve loop और शेल मसल्स पाई जाती हैं। तो इन सब में जो है 180 डिग्री का मूवमेंट हो जाता है इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो साइट क्या है, नेक वाला पोर्शन, ठीक है, हेड और फुट की पोजीशन फिक्स रहती है। अब हम लेते हैं यहाँ पर कि जो torsion है वो प्रक्रिया किस प्रकार से हो रही है। तो torsion is not merely an evolutionary hypothesis, ये मात्र एक उद्विकासीय परिकल्पना नहीं है, बल्कि ये gastropodas जो होते हैं उनकी एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के टाइम पर ये प्रोसेस देखा जाता है। बिफोर torsion, torsion से पहले larva is, larva is quite symmetrical, larva में सिमेट्री पाई जाती है, जैसे आपको इस डायग्राम में बताया गया था, torsion से पहले इसमें सिमेट्री है। एलिमेंट्री कैनाल स्ट्रेट है, माउथ और ये एनस स्ट्रेट है, माउथ एंटीरियर साइड में है और एनस पोस्टीरियर साइड में है, ठीक है। नर्वस सिस्टम में भी प्रॉपर सिमेट्री है, a pair of cerebral ganglia, pleural ganglia, pedal ganglia, intestinal ganglia और विजरल गैंग्लिया एक सिमेट्री में उपस्थित हैं। इसी तरह से इसका जो, अ, गिल है इसमें भी सिमेट्री है, दोनों साइड में उपस्थित है। ऑस्फ्रेडियम भी दोनों साइड में बराबर जगह पर उपस्थित है, रीनल अपर्चर भी दोनों साइड में बराबर उपस्थित है और ऑरिकल्स जो है ये पीछे की साइड में है, वेंट्रिकल ऊपर की साइड में है। तो इनिशियल स्टेज में इसमें क्या है, एक सिमेट्री देखी जाती है। एक क्या देखी जाती है इसमें, सिमेट्री देखी जाती है। यहाँ हम वापस आ जाते हैं। Before torsion larva is quite symmetrical, mantle cavity faces backwards and downward, mantle cavity backward है और डाउनवर्ड है, एलिमेंट्री कैनाल स्ट्रेट है और एनस पोस्टीरियर पार्ट में मिडल लाइन में ओपन हो रहा है। अब जब torsion होता है तो दो स्टेप्स होंगी। पहली स्टेप पहले 90 डिग्री में एंगल में होगा, फिर अगेन 90 डिग्री एंगल में होगा, ठीक है। तो पहला स्टेप क्या है, ventral flexure of the body, यानी अधरीय भाग में, बॉडी के अधरीय भाग में आकुंचन होता है और जिसके परिणाम स्वरूप एलिमेंट्री कैनाल में लूप बन जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप माउथ और एनस लगभग जो है थोड़े करीब आ जाते हैं। तो पहला स्टेप यहाँ हम लेते हैं ये वाला वेंट्रल फ्लेक्सर, यहाँ पर वेंट्रल फ्लेक्सर हुआ, अधरीय आकुंचन हुआ, जिसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि ये 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूवमेंट हुआ, ठीक है। तो माउथ और एनस थोड़े पास आ गए इसके कंपेयर में, ठीक है। मेंटल कैविटी जो है ये भी राइट साइड में मूव कर गई और मेंटल कैविटी में उपस्थित जो ऑर्गेनिजम्स हैं इनका मूवमेंट भी किस तरफ हो गया, राइट साइड में हो गया, ठीक है। तो ये फर्स्ट स्टेप है। फर्स्ट स्टेप torsion का क्या है, वेंट्रल फ्लेक्सर, ठीक है। अब हम लेते हैं सेकंड स्टेप, इसमें क्या होता है, यहाँ लेते हैं हम ventral flexure is followed by, ventral flexure हो गया, ventral flexure is followed by lateral torsion. अब लेटरल साइड में torsion होगा और लेटरल torsion जो है इसके परिणाम स्वरूप शेल जो कि पहले एक्सोगैस्ट्रिक था यानी डोर्सल साइड में था, वो अब कहाँ पर आ जाएगा, वेंट्रल साइड में, और एंडोगैस्ट्रिक हो गया। और लेटरल torsion अब क्यों होता है? लेटरल torsion के लिए दो अलग-अलग विचार हैं वैज्ञानिकों के। जैसे पहले क्या माना जाता है कि lateral torsion is probably due to the arrest of growth on one side and active extension on the other side. यानी संभवतः लेटरल torsion क्यों होता है कि एक साइड की ग्रोथ तो रुक जाती है, तो एक साइड की ग्रोथ रुक गई तो ऑब्वियस है कि दूसरी साइड क्या होगा, एक्टिव एक्सटेंशन यानी ज़्यादा ग्रोथ होगी। और सामान्यतः राइट साइड की जो ग्रोथ है वो रुक जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप मेंटल कैविटी और पेलियल कॉम्प्लेक्स वो वहाँ से किस साइड मूव कर जाएँगे, राइट साइड में मूव कर जाएँगे, ठीक है। And so to the anterior side on account of the greater growth of the visceral sac towards the left. और इसका कारण क्या है, अगर राइट साइड की ग्रोथ रुकी है तो लेफ्ट साइड की ग्रोथ ज़्यादा होगी, और लेफ्ट साइड की ग्रोथ ज़्यादा होने के कारण क्या होगा कि अगेन जो है 90 डिग्री एंगल का मूवमेंट होगा towards the anti clockwise direction. लेकिन ऐसा देखा गया, but the whole process completes in 2 और 3 minutes in Acmaea, so that it can not be regarded due to differential growth. लेकिन एक्मिया में ये जो पूरी जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस जो है 2 या 3 मिनट में ही कंप्लीट हो जाती है torsion वाली। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि डिफरेंशियल ग्रोथ वाला जो, अ, आइडिया है वो जो है पूरी तरह से इस चीज़ को जस्टिफाई नहीं करता, लेटरल जो मूवमेंट है इसको। तो ऑन the contrary यानी इसके विपरीत क्या माना जाता है कि it is due to muscular contraction, कि ये जो लेटरल torsion हो रहा है ये मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन के कारण होता है, ना कि ग्रोथ के इरेगुलर होने के कारण। जैसे हमने इसमें क्या पढ़ा कि राइट साइड की ग्रोथ रुक, रुक गई तो लेफ्ट साइड की ग्रोथ ज़्यादा हुई, जिस कारण से एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट हुआ। ऐसा नहीं, बल्कि क्या है, मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन के कारण। अब कौन सी साइड की मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है, तो इसमें हम क्या पढ़ेंगे? Actual mechanism of torsion is suppose to be asymmetric position and pull of larval retractor muscles running from velar lobe to the shell. वास्तव में क्या होता है कि रिट्रैक्टर मसल्स होती हैं। कौन सी मसल्स होती हैं? लार्वा में जो रिट्रैक्टर मसल्स हैं जो व्हीलर लोब से लेकर शेल तक जा रही हैं, इनमें एसिमेट्री पाई जाती है, असममिति पाई जाती है। और ये जो लार्वा में जो रिट्रैक्टर मसल है जो व्हीलर लोब और शेल के बीच में है, ये केवल राइट साइड में प्रेजेंट होती हैं और लेफ्ट साइड में प्रेजेंट नहीं होती हैं। अब क्योंकि ये केवल राइट साइड में प्रेजेंट हैं, तो जब ये कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, ये लेफ्ट साइड में नहीं होती हैं, तो जब ये रिट्रैक्टर मसल्स जो कि केवल राइट साइड में उपस्थित हैं between the velar organ and the shell, जब ये retractor muscles, larval retractor muscles contract करती हैं, इसके कारण आगे का torsion या रोटेशन होता है, ठीक है। और इसके कारण जो है वो 90 पहले हो चुका था वेंट्रल, अ, वेंट्रल फ्लेक्सर के कारण, है ना, तो उसके कारण आगे का 90 डिग्री यानी कि, अ, 180 डिग्री टोटल जो है ये किसके कारण होता है? ये जो लार्वा में जो रिट्रैक्टर मसल्स हैं इनके कॉन्ट्रैक्शन के कारण, जिसके परिणाम स्वरूप only narrow neck of the larva is actually twisted, कि केवल जो नैरो नेक वाला पोर्शन है लार्वा का उसमें वास्तव में ट्विस्टिंग होती है। Consequently everything between the head and the anus undergoes an anti-clockwise rotation, जिसके परिणाम स्वरूप हेड और एनस, हेड और यहाँ एनस नहीं आना चाहिए था, हेड और फुट आना चाहिए था। हेड और फुट के बीच में जो भी ऑर्गेनिजम्स हैं उनमें एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन या torsion होता है और through the angle of 180 degree around the vertical axis passing through dorso ventral direction. इस चीज को हम वापस यहाँ से एक्सप्लेन करते हैं। हेड और फुट के बीच में जितने भी विजरल ऑर्गन्स हैं, इन विजरल ऑर्गन्स में डॉर्सो वेंट्रल, ये डॉर्सल साइड है, ये वेंट्रल साइड है, तो इसमें 180 डिग्री का क्या हो गया, मूवमेंट हो गया, 180 डिग्री का मूवमेंट हो गया, जिसके परिणाम स्वरूप वापस अगर हम रिपीट करें मेन क्या-क्या चेंजेस आए हैं, चलो ये हम आगे, अ, पॉइंट वाइज डिस्क्राइब कर देंगे। यहाँ से हम लेते हैं vertical axis passing in dorsoventral direction, anti clockwise direction में। अब हम लेते हैं स्टेप बाय स्टेप कि क्या-क्या चेंजेस आते हैं। सबसे पहला डिस्प्लेसमेंट ऑफ मेंटल कैविटी।
Mantle cavity was primitively posterior in position. शुरुआत में मेंटल कैविटी कहाँ पर होती है? पोस्टीरियर होती है पोजीशन में, ठीक है। लेकिन बाद में after torsion the mantle cavity opens just behind the head and its associated parts are shifted forward. यानी शुरुआत में मेंटल कैविटी कहाँ पर है? पोस्टीरियर में है। torsion के बाद मेंटल कैविटी कहाँ पर आ जाती है? एंटीरियर पार्ट में, just behind the head, head के जस्ट पीछे, और उसके साथ में उसके सारे ऑर्गन्स भी जो हैं वो शिफ्ट हो जाते हैं। दूसरा क्या चेंज आ रहा है? Change in related position. Before torsion, torsion से पहले anus, ctenidia, renal orifices point backward थे। ऑरिकल, अ, जो है वो वेंट्रिकल के पीछे की साइड था, और आफ्टर torsion क्या, आफ्टर torsion क्या हुआ? Anus, ctenidia, renal orifices projects forwards, और ऑरिकल जो है वो वेंट्रिकल के फ्रंट में आ जाता है, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये रिलेटेड पोजीशन में चेंज आया। ये डायग्राम में आपको पहले एक्सप्लेन कर दिया था। थर्ड चेंज क्या होता है? Looping of alimentary canal. शुरू में यानी प्रिमिटिव स्टेज में जो एलिमेंट्री कैनाल होती है वो स्ट्रेट होती है, माउथ हेड वाले पार्ट की तरफ है और ये स्ट्रेट है, और यहाँ पर पीछे वाले पार्ट में, पोस्टीरियर पार्ट में एनस है, मिडल लाइन में, ठीक है। लेकिन torsion के बाद में क्या हो जाता है? एलिमेंट्री कैनाल में लूप बन जाता है। ये जैसे माउथ है तो यहाँ से ये घूम करके इस तरह से आ गई आगे की तरफ, ठीक है, तो लूप बन गया। फोर्थ चेंज क्या हो रहा है? कियाज, अ, कियास्टोन्यूरी, यानी जो नर्वस सिस्टम है उस नर्वस सिस्टम में जो प्लूरोविजरल नर्व कनेक्टिव्स हैं, जो प्लूरल गैंग्लिया को विजरल गैंग्लिया से कनेक्ट कर रहे हैं, वो प्लूरोविजरल नर्व कनेक्टिव्स जो हैं उनमें ट्विस्ट आ जाता है और उनका फिगर कैसा बन जाता है? एट शेप का। ये यहाँ आपको जैसे बताया था, ये यहाँ आप देख रहे हो, ये इस तरह से ये एट शेप में आ जाता है, ये एट शेप में आ जाता है, ठीक है। प्लूरोविजरल, प्लूरल गैंग्लिया को विजरल गैंग्लिया से कनेक्ट करने वाला जो कनेक्टिव है, ठीक है, तो ये जो है एट शेप में आ जाता है। और क्या चेंजेस आते हैं, यहाँ हम लेते हैं, इसको कहेंगे, अ, कियास्टोन्यूरी, ठीक है। अब हम लेते हैं एंडोगैस्ट्रिक कॉइल। कॉइल जो शुरुआत में कहाँ पर था? डॉर्सल साइड में था, प्रिमिटिव वॉज डॉर्सल, तो उसको एक्सोगैस्ट्रिक कहेंगे। torsion के बाद वो कहाँ पर आ जाता है? वेंट्रल साइड में, या उसको कहेंगे एंडोगैस्ट्रिक torsion. आफ्टर, अ, torsion वो क्या हो जाता है? क्वा-, अ, शेल एंडोगैस्ट्रिक हो जाता है, ठीक है।
अब यहाँ आप दो डायग्राम देख रहे हो। फर्स्ट जो डायग्राम है ये है आर्कियो गैस्ट्रोपोडा का, सेकेंड जो डायग्राम है वो है मीजो गैस्ट्रोपोडास का। तो आर्कियो गैस्ट्रोपोडास में आप देख रहे हो कि torsion के बाद में भी ये मेंटल कैविटी पोस्टीरियर से आगे आ चुकी है आफ्टर torsion, ठीक है। और यहाँ पर भी मेंटल कैविटी और उसके साथ उसके जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो आगे आ चुके हैं। लेकिन आर्कियो गैस्ट्रोपोडा में सिमेट्री मेंटेन है, यानी अ पेयर ऑफ गिल दोनों साइड में, एनस जो है वो मध्य वाले भाग में है, तो सिमेट्री मेंटेन है। लेकिन यहाँ आप देखो मीजो गैस्ट्रोपोड के अंदर सिमेट्री लॉस हो गई है। सिमेट्री लॉस कैसे हो गई? एनस जो है ये सेंटर में नहीं है, किस साइड में है? राइट साइड में है, ठीक है। और इसी तरह से गिल जो है वो केवल एक ही साइड का उपस्थित है, दूसरे साइड का गिल भी उपस्थित नहीं है। तो मीजो गैस्ट्रोपोड्स के अंदर सिमेट्री तो लॉस होती ही होती है, उसके साथ साथ में कुछ ऐसे ऑर्गेनिज और कुछ ऐसे बॉडी पार्ट भी हैं जो लॉस होते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पर लेते हैं इसी पॉइंट को, ये था एंडोगैस्ट्रिक कॉइल और यहाँ loss of symmetry and atrophy इसको कहेंगे। Loss of symmetry, anus is displaced towards right side of the pallial cavity. Anus अब सेंटर में नहीं है, राइट साइड में हो गया है पेलियल कैविटी के, सो that original symmetry जो है वो डिसअपियर हो गई है। Another characteristic feature involving asymmetry is, दूसरा क्या है, रिडक्शन और atrophy of paired parts. Paired parts जो थे उनमें से जिस साइड में torsion हुआ है, जिस साइड में टोपोग्राफी हुआ है, torsion हुआ है, उस साइड के कुछ पार्ट्स जो हैं वो लॉस भी होते हैं। यानी ना केवल एसिमेट्री हो रही है, सिमेट्री ही लॉस हो रही है, बल्कि कुछ बॉडी के पार्ट्स जो हैं वो भी क्या हो रहे हैं, लॉस हो रहे हैं। ये डिपेंड कर रहा है कि torsion किस साइड हो रहा है, राइट साइड में हो रहा है कि लेफ्ट साइड में हो रहा है। यही वो एग्जाम्पल दिए गए हैं। In primitive archaeo, in primitive, in primitive archaeogastropods, जिसको डायोटोकार्डिया भी कह सकते हैं, इससे नाम से मेंशन हो रहा है कि सिमेट्री, अ, जो है लॉस हो रही है, लेकिन उसमें प्र-, अ, जो दोनों जो पार्ट सिमेट्री जो है वो मैक्सिमम इसमें लॉस नहीं होती है। जैसे इसके अंदर दो गिल्स रह गए, दो ऑरिकल्स हैं, दो किडनी है, लेकिन राइट साइड की जो किडनी है वो अब फंक्शन करती है गोनोडक्ट का, ठीक है। इन मोर स्पेशलाइज्ड मीजोगैस्ट्रोपोड्स, लेकिन मीजोगैस्ट्रोपोड्स में जिनको मोनोटोकार्डिया भी कहते हैं, जैसा कि पाइला है, ब्यूसिनम है, लिटॉर्न, लिटॉर्निया है, इनके अंदर ctenidium, auricle, osphradium, hypobranchial gland और किडनी जो है of the topographically right side, right side का मूवमेंट है, वो डिसअपियर हो जाती है इन डेक्स्ट्रल फॉर्म। एक, एक गिल गया, एक ऑरिकल गया, एक ऑस्फ्रेडियम गया, एक हाइपोब्रैंकियल ग्लैंड और किडनी डिसअपियर हो जाती है डेक्स्ट्रल फॉर्म में। और इसका रिवर्स देखा जाता है सिनिस्ट्रल फॉर्म में, यानी सिनिस्ट्रल फॉर्म अगर लेफ्ट साइड में है मूवमेंट, torsion लेफ्ट साइड में है, तो लेफ्ट साइड का ctenidia, auricle, osphradium, hypobranchial gland और किडनी जो है वो डिसअपियर होती है। और इनमें पायला में जैसे हमने पढ़ा कि रिमेनिंग गिल जो एक बच गया है गिल, उसके अंदर भी कभी-कभी क्या है, केवल वो मोनोपेक्टिनेट गिल रह जाता है। मोनोपेक्टिनेट मतलब जैसे ये गिल एक्सेस है तो इसके केवल एक ही साइड में फिलामेंट्स उपस्थित हैं, दोनों साइड में फिलामेंट्स या, अ, जो है दोनों साइड में, अ, जो है ये फिलामेंट्स उपस्थित नहीं है। ये आप देखो, रिमेनिंग गिल में appear one row of filaments, monopectinate gill ही रह जाता है। एक तो संख्या कम रह गई, दो के बजाय एक, दो के बजाय एक, और इस एक में भी यहाँ बाइपेक्टिनेट शो किया गया है, लेकिन यहाँ क्या है, ये मोनोपेक्टिनेट हो जाता है। ठीक है, तो इस तरह से यदि आपसे पूछा जाता है कमेंट ऑन torsion, तो आप इसके अंदर torsion की डेफिनेशन, डेफिनेशन के बाद में site of torsion, site of torsion के बाद में आप ये दो स्टेप्स में जो हो रहा है, एक पहला स्टेप क्या है, ventral flexure of the body, जिसके कारण 90 डिग्री एंगल पर जो है एलिमेंट्री कैनाल मूव कर रही है, और 90 डिग्री एंगल पर, अ, ये मेंटल कैविटी और पेलियल कॉम्प्लेक्स जो है मूव कर रहा है। और दूसरा दो जो इसके रीजंस बताए गए हैं, आइदर क्या है, एक साइड की ग्रोथ ज़्यादा होने के कारण, और दूसरा क्या बताया है, लार्वा की जो रिट्रैक्टर मसल्स हैं जो कहाँ पर है, व्हीलर लोब से लेकर शेल तक उपस्थित हैं, जो केवल राइट साइड में है, उनके कॉन्ट्रैक्शन के कारण बचा हुआ जो 90 डिग्री एंगल का मूवमेंट है वो फिर कंप्लीट होता है। तो ये दोनों हमें इसमें मेंशन करने हैं। फिर हम इसमें ये डायग्राम बनाएंगे। डायग्राम बनाने के बाद में हम जो चेंजेस हो रहे हैं उन चेंजेस को स्टेप बाय स्टेप, जैसे displacement of mantle cavity, change in relative positions, looping of alimentary canal, chiastoneury, endogastric shell और अंत में loss of symmetry and atrophy के बारे में बताएंगे, और ये दोनों डायग्राम उसमें मेंशन करेंगे। तो that's all about the topic. Thank you.